नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सबका आपके अपनी यूट्यूब चैनल पे। फ्रेंड्स, आज हम मई 2020 के Current Affairs के कुछ महत्वपूर्ण क्वेश्चन डिस्कस करने वाले हैं, जो कि आगामी परीक्षाओं के दृष्टिकोण से बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। और साथ ही साथ Ssc chsl जो कि अगस्त में दोबारा से जो कुछ बचे हुए एग्जाम्स हैं, जो रिमेनिंग एग्जाम्स हैं, उसके लिए भी बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो फ्रेंड्स, इस वीडियो को अंत तक देखिए ताकि आप इसमें से कोई भी क्वेश्चन मिस ना कर पाएँ। और जिन्होंने अभी तक हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, जल्द से जल्द इसे सब्सक्राइब करें, साथ ही साथ बेल आइकन भी प्रेस करें ताकि आप किसी भी प्रकार के इंपॉर्टेंट वीडियोस को मिस ना कर पाएँ और आपको सभी वीडियोस की नोटिफिकेशन प्राप्त होते रहें। तो चलिए बिना किसी देरी के शुरू करते हैं। हरियाणा सरकार ने सार्वजनिक जगहों पर मास्क न पहनने व थूकने वालों पर कितने रुपए जुर्माना लगाने का प्रावधान किया है? ऑप्शंस हैं ए 500, बी 1000, सी 1500 या डी 2000 रुपये। तो 500 रुपये जुर्माना लगाने का जो है प्रावधान किया है हरियाणा सरकार ने। यह घोषणा हरियाणा के गृह मंत्री श्री अनिल विज ने की थी। तो इससे एक और क्वेश्चन बनता है कि हरियाणा के गृह मंत्री कौन हैं? तो अनिल विज। अनिल विज जो हैं वो हरियाणा के गृह मंत्री हैं। अगला क्वेश्चन है, यूरोपीय संघ की प्रमुख उर्सुला फॉन डे लाइन ने कोरोना वायरस के असर से निपटने के लिए हाल ही में कितने अरब डॉलर की योजना का प्रस्ताव रखा है? ऑप्शंस हैं ए 250 अरब डॉलर, बी 750 अरब डॉलर, सी 950 अरब डॉलर या डी 350 अरब डॉलर। तो उन्होंने 750 अरब डॉलर का प्रस्ताव रखा है कोरोना वायरस से निपटने के लिए। एशियाई विकास बैंक यानी एडीबी ने महाराष्ट्र में 450 किलोमीटर के राज्य राजमार्गों और प्रमुख जिला सड़कों को बेहतर बनाने के लिए कितने करोड़ डॉलर के ऋण को मंजूरी दी है? ए 40.7 करोड़ डॉलर, बी 80.7 करोड़ डॉलर, सी 95.05 करोड़ डॉलर या डी 7.7 करोड़ डॉलर। तो एशियाई विकास बैंक ने 7.7 करोड़ डॉलर को मंजूरी दी है महाराष्ट्र में राजमार्गों के निर्माण उनको बेहतर बनाने के लिए। इसके अंतर्गत इन सड़कों में जो है 7 जिलों में 11 राज्य मार्ग भी शामिल हैं।
S and P global ratings ने वित्तीय वर्ष 2021 में किस देश की जीडीपी विकास दर पाँच प्रतिशत तक घटाने का अनुमान लगाया है? ए नेपाल, बी चीन, सी भारत या डी रूस। तो यह भारत की जो विकास दर है जीडीपी, उसको पाँच प्रतिशत तक गिरने का घटने का अनुमान लगाया है। विकास दर में यह कटौती जो है कोविड नाइन्टीन महामारी को रो, के रोकने के लिए जो लॉकडाउन हुआ था पूरे देश में, उसकी आर्थिक गतिविधियों के कारण जो मंदी आई है उसके कारण यह गिरावट दर्ज की जा सकती है। ठीक है दोस्तों, अंतर्राष्ट्रीय गुमशुदा बाल दिवस निम्न में से किस दिन मनाया जाता है? ए दस फरवरी, बी पच्चीस मई, सी पंद्रह मई या डी पच्चीस अप्रैल। सॉरी, यह पच्चीस मई को मनाया जाता है। पच्चीस मई को अंतर्राष्ट्रीय बाल गुमशुदा दिवस मनाया जाता है, जो कि बच्चे गायब हो जाते हैं और उनको विभिन्न प्रकार की आपराधिक गतिविधियों में शामिल कर दिया जाता है, उनके लिए यह दिवस की घोषणा की गई है। इसके अंतर्गत जो घर पहुंच गए हैं बच्चों बच्चे उनके उपलक्ष्य में यह दिवस मनाया जाता है। हाल ही में किस देश ने कहा कि वह कोरोना वायरस वैश्विक महामारी से निपटने के लिए पाकिस्तान के प्रयासों में मदद के लिए उसे साठ लाख डॉलर देगा? तो ये घोषणा जो की थी वह अमेरिका ने की थी कि पाकिस्तान को इन पैसों की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है और यह कोरोना जो है महा महामारी जो है उससे निपटने के लिए पाकिस्तान को इस राशि का भुगतान करेगा ताकि वह इससे लड़ सके। हाल ही में किस देश की टेनिस स्टार जेमी हैम्पसन ने प्रोफेशनल टेनिस से संन्यास की घोषणा की? तो ये किस देश के थे जेमी हैम्पसन? हैम्पसन अमेरिका के, जो कि पिछले पाँच वर्षों से जो है वो चोटिल रहने के कारण नहीं खेल पा रहे थे, जिसके कारण उन्होंने यह संन्यास की घोषणा कर दी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, केंद्र सरकार ने हाल ही में किस राज्य में कोणार्क सूर्य मंदिर के पूर्ण सौरकरण के लिए एक योजना शुरू की है? पूर्ण सौरकरण का मतलब होता है सौर ऊर्जा के द्वारा उनकी लाइटिंग करना, उसके प्रकाश की व्यवस्था करना। तो किस सरकार ने यह योजना शुरू की है? तो कोणार्क जो सूर्य मंदिर है, इससे एक और क्वेश्चन बनता है कि कोणार्क का सूर्य मंदिर कहाँ है? सबको पता होगा शायद ये कि यह उड़ीसा में है। तो उड़ीसा सरकार ने ही यह योजना शुरू की है।
किस देश की निजी इक्विटी कंपनी के के आर ने रिलायंस इंडस्ट्री लिमिटेड यानी I sorry R I L के जियो प्लेटफॉर्म्स में हाल ही में ग्यारह हज़ार तीन सौ सड़सठ करोड़ रुपए निवेश करने का ऐलान किया है? तो के के आर जो कंपनी है उसने ये घोषणा की है और यह किस देश की कंपनी है? अमेरिका की। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस राज्य सरकार ने राष्ट्रव्यापी लॉकडाउन के कारण प्रभावित राज्य के एमएसएमई क्षेत्र को सहारा देने के लिए रीस्टार्ट नाम से एक नया कार्यक्रम शुरू किया है? तो यह आंध्र प्रदेश की सरकार ने शुरू किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय वायुसेना ने कितने करोड़ रुपए की तीन बड़ी अधिग्रहण परियोजनाओं को रोकने का निर्णय लिया है? जो योजनाएं रोकने का निर्णय लिया है वो कितने करोड़ की योजना थी? आठ हज़ार करोड़ की। इस योजना के अंतर्गत क्या था कि विमान जो भी कुछ खरीदने वाले खरीदे जाने वाले थे उस पर भारतीय वायुसेना ने भी फिलहाल रोक लगा दी है। विश्व बैंक और भारत सरकार ने हाल ही में कितने मिलियन डॉलर के समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं? तो विश्व बैंक और भारत ने 750 मिलियन डॉलर के समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं। आरबीआई ने हाल ही में रिवर्स रेपो रेट को 3.75% से घटाकर कितने प्रतिशत कर दिया है? तो आरबीआई ने यह तीन पॉइंट सात पाँच प्रतिशत से घटाकर तीन पॉइंट तीन पाँच प्रतिशत कर दिया है, यानी three point three five percent कर दिया गया है। पहले three point seven five percent था। तो ये इसमें एक और क्वेश्चन बनता है कि रेपो रेट क्या है? तो जिस दर पर बैंक आरबीआई के पास रकम रखकर उस पर ब्याज हासिल करते हैं उसे ही रिवर्स रेपो रेट कहा जाता है। रिवर्स रेपो रेट क्या है? जिस दर जिस दर पर बैंक आरबीआई के पास रकम रखकर यानी पैसा रखकर ब्याज हासिल करते हैं उसे रिवर्स रेपो रेट कहते हैं। हाल ही में किस आईआईटी के अनुसंधानकर्ताओं ने अल्जाइमर की वजह से थोड़े समय के लिए जाने वाली याददाश्त को रोकने या कम करने हेतु नए तरीके विकसित करने का दावा किया है?
आईआईटी गुवाहाटी के अनुसंधानकर्ताओं ने यह दावा किया है। ठीक है दोस्तों, हाल ही में निम्न में से किस बैंक ने वीडियो के जरिए केवाईसी स्वीकार करने वाला देश का पहला बैंक बन गया है? अर्थात वह कौन सा बैंक है जो वीडियो के जरिए केवाईसी स्वीकार करता है? तो कोटक महिंद्रा बैंक ने यह योजना शुरू की है। जियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया ने उभयचरों की 20 प्रजातियों को गंभीर रूप से लुप्तप्राय और कितने को लुप्तप्राय के रूप में सूचित किया गया है? तो गंभीर रूप से लुप्तप्राय जो है वह 20 हैं और लुप्तप्राय कितने हैं जो कि लुप्त होने के कगार पे हैं 35। विश्व विश्व उच्च रक्तचाप दिवस निम्न में से किस दिन मनाया जाता है? यानी वर्ल्ड हाइपरटेंशन डे। तो ये किस दिन मनाया जाता है फ्रेंड्स? 17 मई को। किस राज्य सरकार ने हाल ही में सैनिकों के लिए निःशुल्क बस सेवा शुरू की है? तो ये राजस्थान सरकार ने शुरू की है, जो कि किसी भी सैन्य टुकड़ियों में जो तैनात होते हैं उनके लिए यह बस सेवा शुरू की है की गई है ताकि वह निःशुल्क यात्रा कर सकें। हाल ही में प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना के कितने वर्ष पूरे हुए? तो इसके 4 वर्ष पूरे हुए हैं दोस्तों। ये सन 2016 में ये योजना शुरू की गई थी और इसके जो लाभार्थी हैं वो लगभग 8 करोड़ हैं। अंतर्राष्ट्रीय संग्रहालय दिवस निम्न में से किस दिन मनाया जाता है? 18 मई को अंतर्राष्ट्रीय संग्रहालय दिवस मनाया जाता है। केंद्रीय वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन ने हाल ही में बताया कि नकदी संकट से जूझ रही बिजली वितरण कंपनी में कितने करोड़ का निवेश सरकार करेगी? तो यह नब्बे हज़ार करोड़ का जो निवेश है वो सरकार करेगी इन कंपनियों में, ताकि बिजली कंपनियों को डूबने से बचाया जा सके। किस राज्य सरकार ने प्रशिक्षित युवाओं के लिए रोजगार, स्वरोजगार के अवसर पैदा करने और कौशल विकास के अवसरों की पेशकश करने के लिए होप पोर्टल शुरू किया है? तो यह उत्तराखंड की सरकार ने शुरू किया है, राज्य के कुशल और अकुशल युवाओं का डाटाबेस बनाने के लिए और उसके आधार पर रोजगार उपलब्ध कराने का उनका मकसद है। हाल ही में किस देश में किए गए एक अध्ययन में चिकित्सकों ने कोविड नाइन्टीन के संपर्क में आने वाले बच्चों के बच्चों में कावासाकी रोग जैसे लक्षणों वाली एक असामान्य बीमारी के फैलने के बारे में जानकारी दी है?
तो इसका राइट अंदर आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, इटली। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री डॉक्टर हर्षवर्धन ने कोविड नाइन्टीन मरीजों की जांच के लिए हाल ही में किस मशीन को राष्ट्र के नाम समर्पित किया है? तो उस मशीन का नाम है कोबास सिक्स एट डबल जीरो। इससे डॉक्टर के जो है संक्रमित होने की जो संभावना है वो काफ़ी कम है। वंदे भारत अभियान का दूसरा चरण सोलह मई से किस तारीख तक चलेगा? तो वंदे भारत मिशन जो है वह विदेशों में कोविड नाइन्टीन महामारी के कारण विदेशों में जो लोग फंसे हुए हैं उनको भारत लाने की योजना है और यह जो है बाईस मई तक चलेगा। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने बारह मई 2020 को रात आठ बजे देश के नाम अपने संबोधन में कोरोना वायरस के कारण उपजे आर्थिक हालात को सुधारने हेतु देश के लिए कितने लाख करोड़ रुपए की घोषणा की? तो वह बीस लाख करोड़ की घोषणा की उन्होंने। ठीक है फ्रेंड्स, हाल ही में किस देश ने FIDE chess dot com online nation cup खिताब अपने नाम किया? तो चाइना ने यह खिताब जीता। केंद्रीय कृषि मंत्री नरेंद्र सिंह तोमर ने हाल ही में किसानों को ऑनलाइन पोर्टल के माध्यम से अपनी फसल की उपज बेचने की सुविधा प्रदान करने हेतु राष्ट्रीय कृषि बाजार के साथ कितने मंडियों का एकीकरण किया है? तो एक सौ सत्रह मंडियों का एकीकरण किया गया है ई नाम के साथ। मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने कामगारों कारखानों में काम की अवधि आठ घंटे से बढ़ाकर कितने घंटे कर दी है? तो बारह घंटे करने की घोषणा की है ताकि व्यापारियों की हालत में सुधार लाया जा सके। हरिशंकर वासुदेवन की हाल ही में निधन हो गया, वह किस क्षेत्र से संबंधित थे? तो वह एक प्रसिद्ध इतिहासकार थे। ठीक है फ्रेंड्स, तो आज की वीडियो यहीं समाप्त होती है, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।